Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, न्यू प्रैक्टिस का ये छब्बीसवां प्रैक्टिस है। मैं MP वर्ग two three, UPTGTPGT, UPLTGREAD, BPSC TRE four and अन्य Physical Education competition exam का प्रिपरेशन डेली बेसिस में मैं प्रैक्टिस करा रही हूँ। मेरे साथ जुड़े रहिए, कोई ना कोई एग्जाम आपका जरूर निकलेगा दोस्तों, धैर्य बना कर रखिए। और मैं फ्री में डेली बेसिस पे आपके लिए टाइम निकाल रही हूँ। और थ्योरी सेशन अगर पढ़ना चाहते हैं तो चैनल के Playlist में जाइए, सभी टॉपिक का मैंने टॉपिक वाइज थ्योरी सेशन पढ़ाया हुआ है। जो भी छूटा हुआ है उसे कोशिश करूंगी पूरा करने के लिए। दोस्तों जो भी गलतियां होंगी किसी क्वेश्चंस में तो उस कमेंट में जरूर कहिए निसंकोच, क्योंकि दोस्तों अधूरा ज्ञान हमेशा खतरनाक होता है। हम सब मिल करके क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन है, सहन शक्ति परीक्षण के लिए एक प्रयोग होता है। What is use for endurance testing? तो दोस्तों सहन शक्ति परीक्षण के लिए इसमें यूज होता है ट्रेडमिल का। आप सभी ने सही जवाब दे दिया होगा। क्वेश्चन नंबर टू है, एक एथलीट किसी इवेंट में भाग लेना सुनिश्चित करने के बाद अंतिम समय में उस इवेंट में भाग न लेकर अन्य इवेंट में भाग लेता है तो उसके लिए निर-, क्या निर्णय होगा? तो दोस्तों इस कंडीशन में उसे क्या किया जाएगा, किसी अन्य इवेंट में भाग लेने की अनुमति होगी कि जाओ तो उस इवेंट में भाग ले लो, ठीक है। He will be allowed to participate in other another event, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री है कि माइक्रोसाइकिल प्रशिक्षण की अवधि कितनी होती है? The duration of microcycle training. तो दोस्तों आप सबको पता है कि माइक्रो जो हमारा ट्रेनिंग साइकिल है वो तीन होते हैं, मैक्रो चक्र, मीजो चक्र एंड माइक्रो चक्र। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सात दिन। जैसे कि जो माइक्रो चक्र होता है उसे हम ट्रेनिंग योजना भी कहते हैं, जो सबसे बड़ा ट्रेनिंग साइकिल होता है जो तीन से बारह महीने यानी एक साल का होता है। दूसरा होता है मेजो चक्र, जिसे हम तैयारी काल भी कहते हैं, मासिक ट्रेनिंग चक्र, मासिक चक्र, अवस्थन चक्र भी कहते हैं। यह तीन से छः सप्ताह यानी कि एक से डेढ़ माह, तीस से पैंतीस पैंतालीस दिन का होता है। एंड तीसरा होता है माइक्रो चक्र, जिसे हम सूक्ष्म अवधि चक्र या साप्ताहिक योजना भी कहते हैं। यह सबसे छोटा चक्र होता है, तीन से दस दिन यानी कि एक सप्ताह का होता है। क्वेश्चन नंबर चार है, उच्च रक्तचाप के समय हृदय के किस भाग को कठिन कार्य करना पड़ता है? Which part of the heart has to work harder during high blood pressure? तो दोस्तों उच्च रक्तचाप के समय, हाई ब्लड प्रेशर के समय हृदय के बाएं वेंट्रिकल यानी कि बाएं निलय को ज़्यादा कार्य करना पड़ता है। इस कंडीशन में क्या हो जाता है, कि जो बायां निलय होता है, लेफ्ट वेंट्रिकल, वो हाइपरट्रॉफी के स्थिति में आ जाती है, हाइपरट्रॉफी नामक बीमारी हो जाती है, निलय अतिवृद्धि, ठीक है। और उच्च रक्तचाप का उचित इलाज और देखरेख आवश्यक होता है। रक्तचाप जो है अस्सी एक सौ बीस होता है नॉर्मल, अस्सी एक सौ बीस से ज़्यादा होगा तो हाई ब्लड प्रेशर, अस्सी एक सौ बीस से कम होगा तो लो ब्लड प्रेशर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्न में से कौन सा शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य क्लार्क ने नहीं प्रस्तावित किया है? तो दोस्तों उन्होंने शारीरिक दक्षता, सामाजिक क्षमता, सांस्कृतिक विकास शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य में दर्शाया है, बट इन्होंने तंत्रिका पेशी तालमेल नहीं दर्शाया है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, अहिंसा एक भाग है यम का, नियम का, आसन का, प्राणायाम का, किसका भाग है दोस्तों? जैसा कि आप जानते हैं शरीर मन आत्मा की शुद्धि के लिए महर्षि पतंजलि ने अपने योग सूत्र में आठ सिद्धांतों की बात कही है, अष्टांग योग की बात कही है, जिसमें उन्होंने यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान, समाधि की बात कही है, जिसमें से जो फर्स्ट के पांच हैं यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, ये बहिरंग साधन कहे जाते हैं और स्थूल साधन, और लास्ट के जो तीन हैं धारणा, ध्यान, समाधि, वो अंतरंग साधन यानी सूक्ष्म साधन कहे जाते हैं। इसमें जो यम होता है वो पांच होता है, नियम भी पांच होता है। यम में पांच जो आपके सामाजिक अनुशासन होते हैं, यम को सामाजिक अनुशासन भी बोला जाता है, इसमें सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह एंड ब्रह्मचर्य आता है। तो यहाँ पे अहिंसा जो है ये यम के अंतर्गत आ जाएगा। और नियम में भी पांच सिद्धांत होते हैं, जैसे कि शौच, संतोष, तप, स्वाध्याय, ईश्वर प्रणिधान, ठीक है, वो व्यक्तिगत अनुशासन के अंतर्गत आता है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, जब शारीरिक विद्वान का नाम, सॉरी दोस्तों, उस शारीरिक विद्वान का नाम जिसने स्वास्थ्य से चलायमान प्रक्रिया को समझा और इसको परिभाषित किया कि जीवन की गुणवत्ता वह है जो किसी व्यक्ति के अच्छे से रखती है और बेहतर सेवा के लिए सक्षम बनाती है। जैसा कि दोस्तों प्रसिद्ध परिभाषा है, आपने जीवन की गुणवत्ता नाम सुनते ही आपने सही आंसर दे दिया होगा, ये जे एफ विलियम्स की परिभाषा है, ठीक है, ये डेफिनेशन जो है जे एफ विलियम्स की है। क्वेश्चन नंबर एट है, कौन सी टेनिस प्रतियोगिता दूसरी सबसे पुरानी ग्रैंड स्लैम टेनिस प्रतियोगिता है? Which tennis tournament is second oldest grand slam tennis tournament? तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट क्या होता है, कि जैसे कि टेनिस के एक साल में चार टूर्नामेंट आयोजित किए जाते हैं, Australian Open, French Open, Wimbledon Open, US Open. जो सबसे पुराना जैसे कि इसको सीक्वेंस है आयोजित करने का ऑस्ट्रेलियन ओपन, जिसकी शुरुआत 1905 में हुआ था, जनवरी के मध्य में शुरू होता है हार्ड कोर्ट पर। फिर दूसरा नंबर पर शुरू होता है फ्रेंच ओपन, अठारह सौ इक्यानवे से ये हो रहा है और मई जून के महीने में क्ले कोर्ट पर। फिर तीसरा नंबर पर होता है विंबलडन ओपन इंग्लैंड, जो 1877 से शुरू हुआ। तो सबसे पुरानी ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट है 1877 से, याद रखिएगा। और जून जुलाई के महीने में आयोजित होता है हर साल और ग्रास कोर्ट पर। चौथा है नंबर पर यूएस ओपन होता है अमेरिका, जो अठारह सौ इक्यासी से शुरू हुआ और अगस्त सितंबर के महीने में होता है और हार्ड कोर्ट पर। तो ये आप समझ लिए, Australian Open, French Open, Wimbledon Open, US Open. Australian Open जनवरी के मध्य माह में, फ्रेंच ओपन मई जून में, विंबलडन ओपन जून जुलाई में, यूएस ओपन अगस्त सितंबर में। ऑस्ट्रेलियन ओपन और यूएस ओपन दोनों हार्ड कोर्ट पर, फ्रेंच ओपन क्ले कोर्ट पर, विंबलडन ओपन ग्रास कोर्ट पर खेला जाता है। जिसमें सबसे पुराने की यहाँ बात कर रहा है, सबसे दूसरी सबसे पुरानी तो सबसे पुरानी है विंबलडन ओपन 1877 में, टेनिस का सबसे सर्वश्रेष्ठ और सबसे पुराना भी है। और दूसरा स्थान पर अठारह सौ इक्यानवे में। तो दोस्तों यहाँ पे अठारह सौ सतहत्तर में विंबलडन ओपन शुरू हुआ, फिर अठारह सौ इक्यासी में आपका यूएस ओपन शुरू हुआ। तो दूसरा सबसे पुराना क्या हो जाएगा यहाँ पे, अमेरिकन ओपन, ठीक है, दूसरा सबसे पुराना हो जाएगा अमेरिकन ओपन। अगर आपसे पूछेगा आयोजित करने के सीक्वेंस में तो सबसे पहले ऑस्ट्रेलियन ओपन, फिर फ्रेंच ओपन, फिर विंबलडन ओपन, फिर यूएस ओपन होता है। लेकिन शुरुआत सबसे पहले विंबलडन ओपन हुआ था 1877 में, फिर दूसरा नंबर पर शुरुआत हुआ था अठारह सौ इक्यासी में यूएस ओपन, फिर तीसरा पर फ्रेंच ओपन अठारह सौ इक्यानवे में, फिर लास्ट में ऑस्ट्रेलियन ओपन 1905 में। लेकिन ऑस्ट्रेलियन ओपन सबसे पहले आयोजित किया जाता है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, सही मिलान करना है आपको। सी के नायडू ट्रॉफी किससे संबंधित है? तो आप ये खिलाड़ी भी रह चुके हैं सी के नायडू जी, तो यहाँ पे ए का थ्री हो जाएगा, क्रिकेट से संबंधित है। And William Todd memorial trophy किससे संबंधित है? तो बास्केटबॉल से, ए का थ्री, बी का two, and Merdeka cup, Santosh trophy, ये सभी चीज़ें हैं फुटबॉल से, सी का वन हो जाएगा। इस प्रकार ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर नाइन का। क्वेश्चन नंबर टेन है, स्पायरोमीटर किसके मापन के लिए प्रयोग होता है? Spirometer is used to measure what? तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं जो कार्डियक कैपेसिटी होती है, हार्ट रेट होती है, हृदय की क्षमता स्टेथोस्कोप से मापा जाता है। ग्रिप क्षमता यानी ग्रिप कैपेसिटी जो है लेफ्ट एंड राइट हाथों की पकड़ को मैनोमीटर से मापा जाता है। एब्डोमिनल मसल्स कैपेसिटी, पेट की मांसपेशियों की क्षमता सीटअप से मापी जाती है। यहाँ पे हो जाएगा आपका फेफड़ों की क्षमता मापा जाता है स्पायरोमीटर से।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, लेडी रतन टाटा ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो आप सबको पता है ये महिला हॉकी से संबंधित है, याद रखिएगा। लेडी रतन टाटा ट्रॉफी महिला हॉकी से, इसकी शुरुआत 1938 में हुआ था। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, जूडो खेल में प्रतियोगिता एरिया कितना होता है? वेरी इंपॉर्टेंट है, बार बार परीक्षाओं में इसको पूछा जाता है। दोस्तों अधिकतम इसका प्रतियोगिता एरिया होता है सोलह गुणे सोलह और न्यूनतम चौदह गुणे चौदह मीटर, ठीक है। लेकिन अधिकतम न्यूनतम कुछ भी नहीं पूछा है तो यहाँ पे सोलह गुणे सोलह ही माना जाएगा, ठीक है। जैसा कि जो जूडो है एक युद्ध संबंधी कला है जिसका जन्म जापान में हुआ था जूडो का, और जिगारो कानो को जूडो का जन्मदाता कहा जाता है, इसलिए जूडो खेल के मैदान की जो माप होती है सोलह गुणे सोलह मीटर होती है और इसके पितामह कहे जाते हैं जिगारो कानो। क्वेश्चन नंबर तेरह है, कबड्डी खेल में लोना कितने अंक मिलते हैं? तो दोस्तों जब एक अपोजिट टीम अपोजिट टीम को सभी खिलाड़ियों को परास्त कर देता है या आउट कर देता है तब दल के दो अंक का लोना मिलता है। तो यहाँ पे दोनों के दो अंक मिलता है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह है कि हैंडबॉल खेल क्षेत्र की माप क्या होती है? What is the measurement of handball playing field? तो दोस्तों चालीस गुणे बीस मीटर होता है हैंडबॉल मैदान की माप, देखिए तीस गुणे बीस होता है वाटर पोलो मैदान की माप। एंड हैंडबॉल में गोल पोस्ट की जो चौड़ाई होती है तीन मीटर और गोल पोस्ट की ऊंचाई दो मीटर होती है, ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, अटैक लाइन किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों यह संबंधित है वॉलीबॉल से। वॉलीबॉल खेल का जो ग्राउंड का माप होता है अठारह गुणे नौ मीटर होता है, जिसमें से सेंटर लाइन से अटैक लाइन की दूरी तीन मीटर और अटैक लाइन से एंड लाइन की दूरी छः मीटर होती है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, अजलन शाह कप प्रतियोगिता संबंधित है। तो दोस्तों अजलन शाह कप प्रतियोगिता जो है यह हॉकी से संबंधित है। ये अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंट है दोस्तों अजलन शाह कप, और यह मलेशिया में आयोजित होता है, तो आप याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, फेडरेशन कप प्रतियोगिता किस खेल से संबंधित है? तो अक्सर ये कई खेलों से संबंधित होता है, बट यहाँ पे आपको माना गया है वॉलीबॉल से, ठीक है, वॉलीबॉल से। क्वेश्चन नंबर अठारह है, पुरुषों के लिए भाले का वजन क्या होता है? आप सबको पता है पुरुषों के लिए आठ सौ ग्राम, महिलाओं के लिए छः सौ ग्राम। और भाले की लंबाई की बात करें तो दो सौ साठ से दो सौ सत्तर सेंटीमीटर होता है आपका पुरुषों के लिए, और महिलाओं के लिए दो बीस से दो तीस सेंटीमीटर।
क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, भोजन का वह तत्व जिसे शरीर एकत्रित रखने में सक्षम नहीं है। Which element of food is not able to be stored by the body? तो दोस्तों बॉडी में स्टोर रखने की सक्षम नहीं होता है तो वो होता है विटामिन्स। विटामिन्स को बॉडी जो है स्टोर करके नहीं रखता है, यानी विटामिन की सूक्ष्म मात्रा जंतु शरीर, मानव शरीर या सभी जीवों के लिए सामान्य उपापचय के लिए आवश्यक है, मेटाबॉलिज्म के लिए आवश्यक है। ये ऊर्जा नहीं देता, बट ऊर्जा प्रदान करने वाले जो कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा है, उन सबको अच्छे से उपापचय यानी कि मेटाबॉलिज्म पचने के लिए आवश्यक होता है। यह इम्यूनिटी प्रदान करता है, शरीर के रोगों से रक्षा करता है। इनकी कमी से उत्पन्न रोगों को अपूर्णता रोग यानी डिफिशियंसी डिजीज बोलते हैं। इन्हें प्रतिदिन भोजन से ग्रहण करना आवश्यक होता है, क्योंकि शरीर इन्हें संचित यानी जमा रखने में सक्षम नहीं होता। यद्यपि वसा में घुलनशील विटामिन जो ए डी ई के हैं वो कुछ समय के लिए शरीर मुक्त संचय कर सकता है, वो भी यकृत में। तो आप जानते हैं फैट सोल्यूबल विटामिन है ए डी ई के और वाटर सोल्यूबल विटामिन है बी सी और एच। क्वेश्चन नंबर बीस है, लंबी अवधि के प्रतिरोधात्मक व्यायाम के कारण खिलाड़ियों में पेशी मांस बढ़ जाता है, जो कि जाना जाता है। Long term resistance exercise causes increase muscles mass in athlete which is known as. तो दोस्तों मसल्स मास इंक्रीज हो रहा है डेली एक्सरसाइज से, लंबी अवधि की एक्सरसाइज से, और स्ट्रेंथ लेवल बढ़ रहा है, इसको हम मस्कुलर हाइपरट्रॉफी कहते हैं। कई बार इसको मैं बता चुकी हूँ, क्वेश्चन बार बार आता है, इसको मस्कुलर हाइपरट्रॉफी कहते हैं। जबकि व्यायाम के अभाव के कारण या अनुवांशिकता के कारण हमारी मांसपेशियाँ कमजोर छोटी हो जाती है, उसे हम मस्कुलर एट्रोफी या डिस्ट्रॉफी कहते हैं। याद रखिएगा, दोनों में कंफ्यूजन मत होइएगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, शक्ति परीक्षण की वह प्रकार जिसमें संकुचन के दौरान मांसपेशी की लंबाई छोटी होती है तो जानी जाती है। तो दोस्तों जानते हैं आप कि the type of strength test which the length the muscles shorten during contraction is known as. तो कंट्रैक्शन के दौरान शॉर्ट यानी छोटी होती है तो इसको हम आइसोटोनिक कहेंगे। क्या कहेंगे? आइसोटोनिक। आइसोटोनिक कंट्रैक्शन, आइसो मतलब सेम, टोनिक मतलब तनाव, यानी सेम तनाव होता है। इसमें मांसपेशी की लंबाई घटती बढ़ती है। ये दो प्रकार का होता है, कॉन्सेंट्रिक और इसेंट्रिक। जैसे कि आप जब कॉन्सेंट्रिक में पेशियों की लंबाई छोटी होती है और इसेंट्रिक में बड़ी होती है। क्वेश्चन नंबर बाईस है, मांसपेशी संकुचन का स्लाइडिंग फिलामेंट सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? Sliding filament theory of muscles contraction was propounded by. तो दोस्तों जैसा कि इसको खोजा गया था हक्सले के द्वारा उन्नीस सौ चौवन में।
मांसपेशी संकुचन का स्लाइडिंग फिलामेंट सिद्धांत 11 मई उन्नीस सौ चौवन को एंड्रयू हक्सले एवं डॉक्टर रॉल्फ निडरगर्के के द्वारा किया गया था। और इन्होंने ही जब सिद्धांत खोजा स्लाइडिंग फिलामेंट सिद्धांत, तभी तो पता चला कि जो हमारे मांसपेशियों में होती है दो फिलामेंट होते हैं, एक्टिन और मायोसिन फिलामेंट। एक्टिन फिलामेंट के मायोसिन फिलामेंट पे फिसलने से जो है हमारी मसल्स जो है वो कंट्रैक्ट होती है। क्वेश्चन नंबर तेईस है, आइसोटोनिक व्यायाम का संबंध है। Isotonic exercise is related to, तो किससे है दोस्तों? स्ट्रेंथ डेवलप करने की तीन विधियां होती हैं, आइसोटोनिक, आइसोमेट्रिक, आइसोकाइनेटिक। तो ये स्ट्रेंथ यानी कि शक्ति से संबंधित हैं, पावर से। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, शक्ति के विकास की विधियां अभी जस्ट मैं बताई हूँ, आइसोटोनिक, आइसोमेट्रिक, आइसोकाइनेटिक। यहाँ पे आइसोमेट्रिक, आइसोकाइनेटिक यानी उपरोक्त दोनों आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो मैंने आपको आइसोमेट्रिक, आइसोटोनिक तीनों के बारे में बताया हुआ है अच्छे से। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, वसा का अच्छा स्रोत है, which is good source of fat. तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं दूध में भी, दूध जो है प्रोटीन का अच्छा स्रोत है, आलू कार्बोहाइड्रेट का, मछली ओमेगा थ्री फैटी एसिड पाया जाता है, इसमें भी वसा का अच्छा स्रोत है, मक्खन भी, मक्खन और मछली वसा का स्रोत है, पर सबसे अच्छा वसा का स्रोत है मक्खन, यहाँ पे बटर आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, रक्त को ओ समूह को कहते हैं, ओ को हम सर्वग्राही कहते हैं। ठीक है, रक्त वर्ग की खोज सबसे पहले कार्ल लैंडस्टीनर ने उन्नीस सौ दो में किया था। इन्होंने एंटीजन और एंटीबॉडीज प्रक्रिया के आधार पर रुधिर को चार वर्गों में ए, बी, ए, बी और ओ में विभक्त किया, जिसमें से ए रक्त वर्ग का व्यक्ति ए को ही दे सकता है, बी का बी को ही दे सकता है, ए बी जो है सर्वग्राही होता है, सभी का ले सकता है, ओ जो है सर्वदाता होता है, सबको दे सकता है। तो ओ आपका यहाँ पे सर्वदाता यानी कि सर्वदाता यूनिवर्सल डोनर आपका होता है। अगर पॉजिटिव निगेटिव में आर एच, आर एच फैक्टर में पूछेगा तो ओ निगेटिव जो है सर्वदाता होता है, पॉजिटिव मत लगाइएगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, चार सौ मीटर महिला बाधा दौड़ में बाधाओं की ऊंचाई होती है, the height of hurdles in four hundred metre women's hurdles. तो दोस्तों चार सौ मीटर महिला बाधा दौड़ में बाधाओं की जो ऊंचाई होती है वो zero point seven six two metre होती है। तो zero point seven six two metre होती है तो कहाँ पे दिखाई दे रहा है ऑप्शन नंबर सी zero point seven six metre. जैसे कि एक सौ दस मीटर पुरुष के लिए होता है, सौ मीटर महिला के लिए और चार सौ मीटर पुरुष महिला दोनों के लिए होता है। सभी में बाधाओं की संख्या दस होती है और बाधा की जो चौड़ाई होती है, प्रत्येक बाधा की चौड़ाई 120 सेंटीमीटर, भार एक दस के जी होता है। और 110 मीटर पुरुष बाधा दौड़ की जो ऊंचाई होती है 1.067 मीटर, 100 मीटर महिला बाधा दौड़ की ऊंचाई 0.84 मीटर, 400 मीटर पुरुष बाधा दौड़ की ऊंचाई 0.914 मीटर और 400 मीटर महिला बाधा दौड़ की ऊंचाई 0.762 मीटर। तो इसको क्लियर करने के लिए आप बाधा दौड़ वाले वीडियो को जरूर देख लीजिए एथलेटिक्स वाले Playlist में जा करके। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, क्रिकेट टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? How many players are there in a cricket team? तो आप सबको पता है क्रिकेट टीम में कुल ग्यारह, टीम में ग्यारह खिलाड़ी खेलने वाले होते हैं और पांच अतिरिक्त खिलाड़ी होते हैं स्थानापन्न, यानी कुल सोलह खिलाड़ी होते हैं। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, ग्रीन पार्क स्टेडियम कहाँ है? Where is Green Park Stadium? दोस्तों ग्रीन पार्क स्टेडियम जो है कानपुर उत्तर प्रदेश में है, जो एक क्रिकेट स्टेडियम है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर तीस है, आधुनिक ओलंपिक खेलों का आरंभ हुआ था, Modern Olympic Games started in. तो दोस्तों आप सबको पता है मॉडर्न ओलंपिक गेम उन्नीस सौ अठारह सौ छियानवे में एथेंस के पैनाथोनिक स्टेडियम में स्टार्ट किया गया था, और जबकि प्राचीन ओलंपिक खेल जो है सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व से तीन सौ चौरानवे ईसा पूर्व तक ईस्वी तक चला था। और आधुनिक ओलंपिक के पितामह बैरन पियरे डी कुबर्टिन को माना जाता है। बैरन पियरे डी कुबर्टिन ने तेईस जून अठारह सौ चौरानवे ईस्वी में आईओसी की स्थापना किया था पेरिस के सरबुन नामक स्थान पर। उसके बाद अठारह सौ छियानवे, छः जून अठारह सौ छियानवे में टेनी एथेंस के पैनाथोनिक स्टेडियम में आधुनिक ओलंपिक खेल प्रथम शुरू किया गया। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, बास्केटबॉल खेल कैसे आरंभ किया जाता है? दोस्तों बास्केटबॉल खेल जो है बॉल उछाल कर यानी जंप बॉल से शुरू होता है, the bouncing the ball, jump ball से। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, मनुष्य की कबड्डी खेल खेलने की समय सीमा क्या है? What is the time limit of person to play kabaddi? तो दोस्तों जो मेल्स की होती है बीस बीस मिनट के दो हाफ होते हैं और महिलाओं के लिए पंद्रह पंद्रह मिनट के दो हाफ और मध्यांतर पाँच मिनट का होता है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, शारीरिक शिक्षा और शिक्षा का साझा लक्ष्य कौन सा है? What is the common aim of physical education and education? तो दोस्तों शारीरिक शिक्षा क्या होता है? फिजिकल, मेंटल, स्पिरिचुअल, सोशल सभी प्रकार के मनुष्य का सर्वांगीण विकास करता है, बट आपका जो शिक्षा होता है वो मेंटल विकास करता है, मेंटल डेवलपमेंट करता है। तो दोनों में क्या सिमिलर है? मेंटल डेवलपमेंट यानी कि मानसिक विकास। दोस्तों ये था आज के सेशन में तैंतीस MCQ क्वेश्चंस। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। जिस भी क्वेश्चन में डाउट होगा, क्लियरेंस नहीं होगा तो कमेंट में ज़रूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए जिससे और लोगों तक वीडियो पहुँच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।